तो चलिए हम लोग आज स्टार्ट कर रहे हैं अपने NEET PYQ के डिस्कशन में, और यहाँ पे हम लोग फर्स्ट चैप्टर यानी इलेवेंथ के फर्स्ट चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ज़्यादातर MOLE CONCEPT के क्वेश्चंस को यहाँ से हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप देख लीजिए कि, अ, जो आपका, अ, नीट का एग्जाम होता है उसमें टोटल मार्क्स जो होता है वो हमारा कितना होता है, 720 होता है, जिसमें से केमिस्ट्री जो कवर करेगा 180, फिजिक्स 180 और जूलॉजी एंड बॉटनी 360। इसमें, अ, वन करेक्ट के लिए 4 मार्क्स मिलेंगे और 1 इनकरेक्ट के लिए नेगेटिव मार्क्स माइनस वन होंगे। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है। अ, 45 क्वेश्चंस फिजिक्स से रहेंगे, 45 क्वेश्चन केमिस्ट्री से होंगे और 90 क्वेश्चंस जो होंगे आपको बॉटनी और जूलॉजी यानी बायोलॉजी से होंगे, जिसमें टोटल आपके पास वैल्यू कितना रहेगा, 180 क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा। तो चलिए वन बाय वन हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, अ, जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, और इसमें पूछा गया है, क्या पूछा गया, पहले क्वेश्चन को एक बार हम रीड करते हैं फिर समझते हैं। यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि the maximum number of molecules are present in, और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया, ठीक है, 5 litre N two, zero point five gram H two gas, 10 gram O two gas and 15 litre of H two. तो देखिए यहाँ पे आपको क्या सोचना है, जब ऐसा क्वेश्चन हो मॉलिक्यूल से रिलेटेड जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो यहाँ पे डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगाना है। क्या, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जो होता है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मोल्स के, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स के, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट को आपको इस जगह लगाना पड़ेगा। कहीं भी अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो वहाँ पे आपको ये पॉइंट ही अप्लाई करना चाहिए कि आपके पास मोल निकाल दीजिए सबका, जिसका मोल ज़्यादा हो जाएगा उसी में आप कैलकुलेशन कर लीजिए, वही उसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए ए ऑप्शंस में देखिए क्या दिया है। ए ऑप्शंस में आपके पास 5 लीटर दिया है। अब 5 लीटर को मोल में बदलिए, सबका हम मोल बना रहे हैं, तो 5 लीटर को मोल में बदलने के लिए 22.4 से डिवाइड करिए। बी ऑप्शन देखिए आपके पास 0.5 ग्राम है, तो इसको मोल बनाने के लिए इसके मोलार मास से डिवाइड करिए। सी ऑप्शन देखिए 10 ग्राम है, तो 10 डिवाइडेड बाई क्या करिए, 32 कर दीजिए, ऑक्सीजन है। और डी जो ऑप्शन है ये 15 लीटर है और इसमें डिवाइड कर दिया किससे, 22.4 लीटर से। तो अब आप यहाँ पे इन सबको क्या करिए, कैलकुलेट कर लीजिए। तो जब आप इसको कैलकुलेट करते हैं तो इसकी जो वैल्यू आता है, ये हम मोल कैलकुलेट कर रहे हैं, मोल कैलकुलेट कर रहे हैं, तो ये वैल्यू आया 0.223 मोल, ये सब मोल की वैल्यू है। यहाँ पे अगर आप करोगे तो ये आएगा 0.25 मोल, ठीक है। और आप यहाँ पे करिएगा तो ये वैल्यू आएगा 0.312 मोल, और यहाँ पे अगर करेंगे तो ये आएगा 0.66 मोल। क्लियर है। अब देखिए इसमें सबसे ज़्यादा मोल किसका है, तो ये है यहाँ पे 0.223, यहाँ पे 2, यहाँ पे सबसे ज़्यादा मोल किसका आ रहा है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा मोल जो आ रहा है वो आपका आ रहा है 0.66 मोल, ठीक है। तो इसमें जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो मैक्सिमम होंगे, तो यहाँ आपका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ आंसर आपका हो जाएगा। क्लियर है, ये पॉइंट समझ में आ गया। अब आपको समझ में आ गया तो आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हैं, number of molecules इक्वल्स टू लिखिएगा mole into Avogadro's number into ten to the power twenty three. अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, यह है zero point six six into six point zero two three into ten to the power twenty three. इसको सॉल्व करिएगा तो इसमें सबसे ज़्यादा, तो इतना अपने को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा यहाँ पे मोल कैलकुलेट करके और सीधा पता कर लीजिए। तो ये अपना, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं। तो देखिए अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें दिया गया है कि the mass of carbon anode consumed giving only carbon dioxide in the production of 270 kg of aluminium metals from bauxite by Hall's process. और यहाँ पे आपको रिएक्शन दिया गया है two A L two O three plus three C and that gives what, यहाँ पे आपको दे रहा है फोर ए एल एंड थ्री आपको क्या दे रहा है, सी ओ टू दे रहा है, ठीक है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपको बताना है कि mass of carbon anode consumed, ठीक है, यानी यहाँ पे ये एक चीज़ देख लेते हैं, पहले आप इस रिएक्शंस को लिख लीजिए और इस रिएक्शंस को लिख के अगर आप देखेंगे तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे थ्री मोल अगर कार्बन का है तो कितना मोल आपका एल्यूमिनियम है, तो ये फोर मोल एल्यूमिनियम है, ठीक है। अब देखिए मैं अगर इसके मास को बदलूं तो इसको लिख सकता हूँ फोर इंटू टू सेवन इतना ग्राम हो गया, क्योंकि एक मोल एल्यूमिनियम का या ग्राम एटॉमिक मास एल्यूमिनियम का कितना होता है ट्वेंटी सेवन। तो अगर आप देख रहे हो इतना अगर आप एल्यूमिनियम ले रहे हो तो वहाँ पे आपका जो कंज्यूम्ड हो रहा है वो कार्बन जो कि एनोड का काम कर रहा है वो कितना हो रहा है, तो थ्री इंटू ट्वेल्व, ठीक है जी। ये पॉइंट अपने को समझ में आ गया। तो अगर मैं इसका एक ग्राम लूँ, अगर मैं इसका कितना ग्राम लूँ, एक ग्राम लूँ, तो ये कितना कंज्यूम्ड होगा, ये होगा थ्री इंटू ट्वेल्व और ये डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा फोर इंटू ट्वेंटी सेवन, ठीक है। और यही अगर मैं किसके लिए ली, टू सेवेंटी ग्राम, अगर मैं, अ, टू सेवेंटी के जी आपको यहाँ पे दिया गया, ठीक है। तो देखिए अगर आप ग्राम में ले रहे हैं, के जी में ले रहे हैं, तो यहाँ भी आप इसको के जी कर सकते हैं। अगर मैं चाहूँ तो इसको के जी में ले लूँ, तो इसको अगर मैं के जी में ले लेता हूँ तो इसको भी मैं के जी में ले सकता हूँ, ठीक है। जहाँ जहाँ ग्राम है आप के जी में बदलिएगा तो आंसर सेम ही आएगा। तो अगर मैं इतना के जी अगर लेता हूँ तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगा वो आएगा three into twelve divided by four into two seven into यहाँ पे आ जाएगा टू सेवेंटी, ठीक है। अब आप यहाँ से कट कर दीजिए, इसको इसके से कट करिए तो थ्री हो गया, ठीक है। इसको इससे कट कर दीजिए तो नाइन हो गया, इसको इससे कट कर दीजिए तो ये थर्टी हो गया। तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, नाइन्टी के जी, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर। नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन दिया गया है, क्या दिया गया है देखिए, what volume of oxygen gas O two measured at zero degree Celsius and one A T M is needed to burn completely one litre of propane gas, और यहाँ प्रोपेन का फॉर्मूला दे दिया गया, measure under the same condition. तो देखिए इस पॉइंट में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये देख लीजिए, ये सी थ्री एच एट है और इसको आपको क्या करना है जी, जला देना है ओ टू के साथ। और जलाने के बाद पता है हाइड्रोकार्बन जब भी बर्न होता है तो सी ओ टू देता है और क्या देता है जी, एच टू ओ देता है, ठीक है जी। अब देखिए सी ओ टू और एच टू ओ देता है, अब इसको बैलेंस कर लीजिए, यहाँ पे कार्बन थ्री है तो यहाँ पे थ्री लगा दीजिए, यहाँ हाइड्रोजन कितना है एट है तो यहाँ फोर लगा दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो कितना हुआ सिक्स और सिक्स और फोर टेन, तो यहाँ पे आप क्या कर दीजिए फाइव लगा लीजिए।
ठीक है। अब आप क्या देख रहे हैं, अगर आप इस बैलेंस इक्वेशन से देख रहे हैं तो आपको क्या मिल रहा है कि ये अभी आपके पास कितना है, वन मोल है, ठीक है। तो अगर ये वन मोल है, ठीक है, यानी ये कितना है, अगर मैं बोलूँ तो इसको वन लीटर भी बोल सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको बोलूँ गैस के केस में मोल और लीटर को आप ले सकते हो एक तरह से, अगर यहाँ पे वन है तो इसको मैं वन लीटर अगर ले लूँ तो इस वन लीटर के लिए आपको कितना ज़रूरत पड़ रहा है ऑक्सीजन का, देखिए फाइव लीटर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ रही है, तो इसलिए इसका आंसर कितना हो जाएगा। तो यहाँ पे आप स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट्स को वॉल्यूम के टर्म्स में लेके आप इसको क्या कर सकते हो, बना सकते हो। चलिए नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की, volume occupied by one molecule of water, जिसकी डेंसिटी इतना दी गई है वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। अब देखिए यहाँ पे इस पॉइंट को समझिए, आपके पास जो दिया गया है वन मॉलिक्यूल वाटर दिया गया है, ठीक है, तो उसका वॉल्यूम पूछ रहा है। तो देखिए पहले तो आप निकाल लीजिए mass of one molecule water, क्या निकाल लीजिए, mass of one molecule, one molecule, one molecule of water H two, ठीक है। और इसको अगर निकालिएगा तो कैसे निकालिएगा, eighteen upon six point zero two into ten to the power twenty three, ठीक है जी। तो ये आपका क्या हो गया जी, एक मॉलिक्यूल का मास निकल गया। अब आपको क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या निकालिए, आप वॉल्यूम निकालिए। तो देखिए अगर मैं वॉल्यूम निकालूंगा तो वॉल्यूम इक्वल्स टू क्या होता है, वॉल्यूम इक्वल्स टू होता है मास डिवाइडेड बाई डेंसिटी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने मास ऑफ वन मॉलिक्यूल निकाल लिया है, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ वन मॉलिक्यूल पूछ रहा है आपसे, तो वॉल्यूम ऑफ वन मॉलिक्यूल पूछ रहा है, इसलिए आपको मास ऑफ वन मॉलिक्यूल लेना पड़ेगा। तो ये divided by six point zero two into ten to the power twenty three, और डेंसिटी कितना दिया, वन दिया गया है। ये वैल्यू किस में आएगा, ये वैल्यू आएगा आपको मिलीलीटर में, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लीजिए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आपको कितना आ जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगा three into ten to the power minus twenty three. या तो आप इसको मिलीलीटर लिख सकते हो या इसको सेंटीमीटर क्यूब लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये वाला आंसर। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। How many moles of lead, और यहाँ देखिए सेकंड दिया गया, मतलब इसका ऑक्सीडेशन स्टेट दिया है, lead chloride will be formed from और reaction between 6.5 gram of PbO and 3.2 gram of HCl। यहाँ पे देखिए आपको किया क्या गया है, यहाँ पे आपको देखिए एक रिएक्शन दिया गया है, और तो सबसे पहले आप इस रिएक्शंस को लिखिए। आपको दिया गया है पीबीओ, ठीक है, और इसके साथ रिएक्ट किया जा रहा है किसके साथ, एचसीएल के साथ। और जब ये रिएक्ट हो रहा है तो आपके पास एक क्लोराइड मिल रहा है जिसको बोल रहे हैं PbCl2, ठीक है, और प्लस क्या मिल रहा है आपको, H2O मिल रहा है, ठीक है जी। अब इस बात को ध्यान रखिए, सबसे पहले आप रिएक्शंस को बैलेंस कर लीजिए, तो बैलेंस हो गया रिएक्शंस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपके पास दो अमाउंट दिया गया, जब भी किसी भी रिएक्शंस में दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट का अमाउंट दिया जाए तो आप वहाँ पर लिमिटिंग रीजन का कॉन्सेप्ट करोगे, ठीक है। पहली बात लिमिटिंग रीजन का कॉन्सेप्ट सोचना है, और लिमिटिंग रीजन का कॉन्सेप्ट हमेशा बैलेंस इक्वेशन में किया जाता है। तो सबसे पहले जो इसका वैल्यू दिया है सिक्स पॉइंट फाइव ग्राम, इसको हम लोग मोल में डिवाइड करते हैं, मोल बनाते हैं, इसका मोल बना लीजिए। तो इसका अगर मोल बनाते हैं तो इसके मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड करिए, तो इसका मॉलिक्यूलर मास निकालिए two और टू और यहाँ पे आपका कितना होगा, एट या थ्री होगा, है ना, ये थ्री होगा, ठीक है। और इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगा zero point zero two nine, ठीक है। उसी तरीके से इसका अगर मैं मोल निकालूं तो इसका मोल आएगा three point two given mass है डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव और इसका वैल्यू कितना आ रहा है zero point zero eight seven, ये इतना मोल आ गया। अब आपको लिमिटिंग रीजन पहचानने के लिए इसके स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करिए तो इसमें वन स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट है देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे इसका टू स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट है तो यहाँ टू से डिवाइड करिए, तो जब आपने यहाँ वन से डिवाइड किया तो वैल्यू आया zero point zero two nine, ठीक है। और यहाँ पे आपने जब डिवाइड किया तो वैल्यू आया zero point zero four three five, ठीक है। अब यहाँ से एक कॉन्सेप्ट याद रखिए, जो लिस्ट वैल्यू होगा इसमें ये वाला क्या है जी, ये वाला लिस्ट वैल्यू है, ठीक है। तो जो लिस्ट वैल्यू होगा वही लिमिटिंग रीजन का काम करता है, याद रहेगा अपने को। जो वैल्यू लिस्ट होता है तो इसमें ये वाला जो है वो लिमिटिंग रीजन का काम करेगा, यानी पीबीओ लिमिटिंग रीजन का काम करेगा। तो पीबीओ से कैलकुलेट कर लीजिए, यानी यहाँ पे जो ये वैल्यू आ रहा है स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करके, यही वैल्यू इसका आंसर हो जाएगा zero point zero two nine. या अगर आपको ये पॉइंट नहीं समझ में आया तो अब हमें पता चल गया कि ये लिमिटिंग रिएजेंट है, तो मैं लिखूंगा कि यहाँ से कि एक मोल है, ठीक है, या इसको मैं लिख सकता हूँ एक मोल को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू थ्री थ्री, ठीक है, ग्राम लिख सकता हूँ। जो आपका क्या है पीबीओ है वो कितना लेड क्लोराइड दे रहा है, तो वहाँ पे उसका लिख लीजिए, लेड क्लोराइड का वैल्यू वहाँ पे आप निकाल लीजिए। तो लेड क्लोराइड का वैल्यू कैसे निकालिएगा, तो यहाँ पे आपके पास टू जीरो सेवन है और प्लस यहाँ से आप निकाल लीजिए सेवेंटी वन, ठीक है। तो ये आपको लेड क्लोराइड का वैल्यू हो गया। तो अगर आपको पूछा जाए कि एक पे निकालिए, ठीक है, हालांकि आपको मोल में पूछ रहा है तो मोल में आंसर करते हैं, मोल में अपना आसान हो जाएगा, ठीक है, मोल में आंसर करते हैं। चलिए देखिए, देखिए एक मोल आपके पास क्या है, पीबीओ है, तो एक मोल पीबीओ कितना दे रहा है, वन मोल आपको दे रहा है पीबीसीएल टू दे रहा है, दे रहा है, ओके। तो अगर मैं सिक्स पॉइंट फाइव को मैं मोल में बदल दूँ, टू टू थ्री कर दूँ, तो ये वैल्यू कितना देगा, इतना ही देगा, six point five divided by two two three, और इसको सॉल्व करिएगा तो वैल्यू आएगा zero point zero two nine, तो आपका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो अगर देखिए जो लिमिटिंग रिएजेंट है उसका जो कोफिशिएंट और जो प्रोडक्ट जिसके बारे में पूछा जा रहा है उसका कोफिशिएंट अगर सेम है तो वहाँ पे आप जो यहाँ निकाल रहे हैं स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करके वही आंसर आपका वहाँ पे भी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है देखिए कि an organic compound contains carbon, hydrogen and oxygen. Its elemental analysis give carbon thirty eight point seven one percent and hydrogen nine point six seven percent. The empirical formula of compound would be. अब देखिए यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में क्या क्या दिया गया, यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में एलिमेंट दिया गया, ठीक है, और आपको यहाँ पे उसका परसेंटेज दिया गया। तो पहले तो आप एलिमेंट लिख लीजिए, कार्बन है, इसका परसेंटेज कितना है, तो thirty eight point seven one है। फिर आपके पास हाइड्रोजन है, इसका परसेंटेज कितना है, nine point six seven percent है। अब जो बचा ऑक्सीजन, ठीक है, तो ऑक्सीजन को निकालने के लिए आपको क्या करना चाहिए, ऑक्सीजन का परसेंटेज कैलकुलेट करने के लिए आप इन दोनों को ऐड कर दीजिए, ठीक है, इन दोनों को ऐड करके और इनको माइनस कर लेना होगा कितना से, हंड्रेड से। तो जब इसको हंड्रेड से माइनस करेंगे तो इसका वैल्यू आएगा fifty one point six two, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबका नंबर ऑफ मोल निकालना है। अब मैं यहाँ पे नंबर ऑफ मोल निकाल रहा हूँ कार्बन का, तो कैसे निकालूंगा, thirty eight point seven one divided by क्या करूँगा, ट्वेल्व। उसी तरह number of mole of hydrogen निकालूंगा तो क्या लिखूंगा, nine point six seven divided by one, और उसी तरह से मैं ऑक्सीजन का निकालूंगा, ये वैल्यू होगा fifty one point six two और डिवाइडेड बाई सिक्सटीन। अब यहाँ पे आपका कुछ वैल्यू आएगा, इसको सॉल्व करिए तो ये वैल्यू आएगा थ्री पॉइंट टू टू, ये वैल्यू आएगा नाइन पॉइंट सिक्स सेवन और ये वैल्यू आएगा थ्री पॉइंट टू टू। अब आपको सिंपलेस्ट रेशियो निकालना है। देखिए सिंपलेस्ट रेशियो निकालने के लिए हम इसमें से जो सबसे लिस्ट वैल्यू है उससे सब में क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं। तो हमें सब में थ्री पॉइंट टू टू से डिवाइड कर दिया तो देखिए ये वैल्यू वन आ गया, ये वैल्यू लगभग आपका कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और ये वैल्यू भी आपका वन आ गया। तो अब आप इसका एम्पिरिकल फार्मूला अगर लिखते हैं, अगर आप इसका एम्पिरिकल फार्मूला लिखते हैं तो आपको सिंपलेस्ट रेशियो मिल गया। तो कार्बन वन हो गया, हाइड्रोजन थ्री हो गया एंड ऑक्सीजन वन हो गया। तो ये आपका क्या हो गया, सिंपलेस्ट आपका, अ, फार्मूला के थ्रू आप इसको एम्पिरिकल फार्मूला बोल सकते हैं। तो आंसर आपका कितना हो गया, थ्री हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। टेन ग्राम, देखिए ten gram and sixty four gram oxygen were filled in steel vessels and explode, amount of water produce in this reaction will be. तो देखिए यहाँ पे आप सबसे पहले क्या कर लीजिए, सबसे पहले रिएक्शंस लिखिए। आपके पास है एच टू, आपके पास क्या है जी ओ टू, और ये दोनों एक वेसल्स के अंदर रिएक्ट करके क्या दे रहे हैं, एच टू ओ दे रहे हैं। अब देखिए इस रिएक्शंस को बैलेंस कर लीजिए। बैलेंस करने के लिए अगर मैं यहाँ पे टू लगा दूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको ये टेन ग्राम दिया गया, ठीक है, और ये कितना गया है, सिक्सटी फोर ग्राम। अब मैंने आपको बोला कि किसी भी रिएक्शंस में अगर दो से दो या दो से ज़्यादा रिएजेंट के बारे में, रिएक्टेंट के बारे में दिया गया है, तो आपको वहाँ पे क्या करना चाहिए, आपको वहाँ पे, अ, लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट निकालना चाहिए। तो मैं इसमें अगर टू से डिवाइड करूँ तो हमारे पास वैल्यू कितना आ गया, फाइव। यहाँ पे अगर मैं मोल निकालूँ तो सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई कितना, थर्टी टू, तो यहाँ पे आपका वैल्यू आ जाएगा टू। अब इसको सिंपलेस्ट रेशियो, इसका लिमिटिंग रिएजेंट पहचानने के लिए आप इसमें इसके स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करिए। इसका स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट वन है तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा टू पॉइंट फाइव और यहाँ पे वैल्यू कितना आएगा टू। तो यहाँ पे जो लिमिटिंग रिएजेंट है वो कौन लिमिटिंग रिएजेंट है, तो यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट जो है वो आपका ओ टू है। तो जो भी कैलकुलेशन आपको करना है आप ओ टू के थ्रू ही करना है, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो कि आपके पास एक मोल अगर ओ टू है, ठीक है, तो बताओ वहाँ से कितना आपको मिल रहा है, कितना ऑक्सीजन आपको, कितना वाटर का प्रोडक्शन हो रहा है। तो वाटर का प्रोडक्शन हो रहा है कितना, टू मोल, कितना हो रहा है, टू मोल हो रहा है। तो अगर आप यहाँ से इसका मोल बनाओ, सिक्सटी फोर को हमने मोल बनाया तो कितना बनाया, टू मोल। तो अगर आपके पास टू मोल होगा तो ये कितना हो जाएगा, टू इंटू टू, यानी आपके पास कितना, फोर मोल आपका क्या हो जाएगा जी, फोर मोल एच टू ओ बनेगा। तो आंसर is four.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है the number of atom in 0.1 mole of a tri atomic gas is. अब देखिए याद रखिए यहाँ पे, अ, यहाँ पे आपको ये फॉर्मूला यूज करना चाहिए, ध्यान से सुनिएगा। Number of atom, number of atom in a molecule पूछा जाए, इन मॉलिक्यूल, ठीक है, अगर number of atoms in molecules पूछा जाए तो देखिए ये आपको जो होता है वो आपको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, मोल के और इनटू एटॉमिसिटी के, एटॉमिसिटी के, ठीक है। यानी अगर आप इसका फॉर्मूला लिखते हैं, ये तो याद रखिएगा कहीं भी ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो अगर मैं इसका फॉर्मूला लिखूं number of atoms in tri atomic gas, tri atomic gas, तो आप इसको कैसे लिखोगे, पहले तो इसका मोल लिखोगे, ठीक है जी, फिर क्या लिखोगे, इसका एटॉमिसिटी लिखोगे, और फिर इसमें मल्टीप्लाई करोगे किससे, एवोगैड्रो नंबर से। क्लियर, क्लियर, ये पॉइंट अपने को समझ में आ गया। अब देखिए सारा वैल्यू आपको यहाँ पे दिया गया, ये दिया गया 0.1, ट्राई एटॉमिक मतलब इसकी एटॉमिसिटी 3 है, ये वैल्यू दिया है 6.02 into ten to the power twenty three, ठीक है। अब देखो जिसको सिंप्लीफाई करो, मैं इसको वन बाई टेन लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, इंटू इसको इससे मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो गया 6, ये हो गया 0 और ये हो गया 9, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, into ten to the power क्या हो गया 23। अब मैं इस 10 को अगर ऊपर ले जाता हूँ तो ये हो गया 9 पॉइंट, ये छत्री अठारह होता है, ये यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ है, यहाँ पे देखिए ये आपका कितना हो जाएगा 1 8, ठीक है जी। तो यहाँ इतना हो गया। अब मैं अगर इसको कहाँ ले जाऊँ, अगर मैं इसको ले जाऊँ ऊपर, ऊपर की तरफ, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा eighteen point zero six into ten to the power twenty three, और इस 10 को ऊपर ले जाओ तो ये ten to the power minus one हो जाएगा। अब ये हो गया eighteen point zero six into ten to the power twenty three, two हो जाएगा 22। अब देखिए डेसिमल को आपको शिफ्ट करना है, डेसिमल को इसको शिफ्ट करना है इधर की तरफ, तो डेसिमल लेफ्ट शिफ्ट हो रहा है, तो डेसिमल लेफ्ट शिफ्ट हो रहा है तो ये हो गया one point eight zero six into. अब डेसिमल को आपको किधर शिफ्ट करना है, लेफ्ट शिफ्ट करना है, तो जब आप लेफ्ट शिफ्ट करते हो तो यहाँ पे अब आप क्या करोगे, ये देख लो, तो यहाँ पे आपको 23 लिख देना। अगर आपको डेसिमल शिफ्टिंग नहीं आती है तो देखिए आप कैसे करोगे, मान लो आपके पास है eighteen point zero six into आपके पास है ten to the power twenty two. अब देखिए डेसिमल को <coughs> आपको कहाँ शिफ्ट करना है, 1 डिजिट पहले, तो आप क्या करना कि 10 से ऊपर जितना डिजिट होता है उतना 10 लेते हैं, तो 10 से ऊपर और नीचे ऐसे करके और मल्टीप्लाई कर देना यहाँ से। अब बताओ, अब तुमको इसको पीछे शिफ्ट कराना है, पीछे शिफ्ट कराने के लिए किसका यूज होता है, ये होता है eighteen point zero six divided by ten, और इसको अगर सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा ten to the power twenty two into ten. अब ये वाला टर्म जो हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा one point eight zero six into, और ये वाला टर्म को आप ऐड कर देना तो ये हो जाएगा, इसका पावर 1 है, इसका 22 है, तो ये हो जाएगा 23। तो इस तरीके से आपका आंसर क्या हो जाएगा जी, सी हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं which has maximum number of molecules among the following. ठीक है जी, फिर आपसे वही क्वेश्चन पूछा गया है कि मॉलिक्यूल्स मैक्सिमम किसमें है। तो मैंने अभी आपको क्या बताया कि अगर आपको कहीं भी मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स की बात करें तो मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स यानी नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अगर मैक्सिमम होगा, इसका मतलब होगा कि वहाँ पे मोल भी मैक्सिमम होगा, जिसका मोल ज़्यादा वहाँ पे मैक्सिमम आपका होगा। तो पहले वाले ऑप्शंस में देखिए आपके पास इसका मास दिया है 64 और डिवाइडेड बाई सल्फर का 32 और ऑक्सीजन 2 है तो 32 64, तो यहाँ पे मोल कितना आ गया, 1 आ गया, given mass divided molar mass. दूसरा ऑप्शन देखिए 44 डिवाइडेड बाई 44, तो यहाँ भी 1 मोल हो गया जी। तीसरा ऑप्शन देखिए 48 डिवाइडेड बाई 48, तो यहाँ भी कितना हो गया, 1 मोल हो गया। चौथा ऑप्शन देखिए 8 डिवाइडेड बाई 2, ये हो गया 4 मोल। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, इसमें ज़्यादा मैक्सिमम होगा। ये आप मोल बनाया है, ये हमने क्या करा है, मोल बनाया। मोल का मतलब होता है given mass divided by molar mass, given mass divided by molar mass. तो ये पॉइंट आप समझ लीजिए, तो आंसर आपका ये होगा। नेक्स्ट है सर्टेन गैस, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, certain gas takes 3 times long to effuse out the helium, its molecular mass will be. तो देखिए ये जो है ये एक्चुअली, अ, ये अब हमारे सिलेबस से निकल चुका है, ठीक है। तो ये जो आपका क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है स्टेट्स ऑफ मैटर का, ठीक है। तो स्टेट ऑफ मैटर्स में यहाँ रेट ऑफ डिफ्यूजन्स में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है क्या है, देखिए आपको अगर मैं लिखूँ तो इसको लिख सकता हूँ rate of helium divided by, ठीक है, रेट ऑफ गैस जो अपने को लेना है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ इधर molecular mass of gas divided by molecular mass of helium, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो बोल रहा है कि जो हीलियम है वो 3, अ, टाइम्स मोर है किससे, आपका गैस से, यानी यानी certain gas takes 3 times as long, मतलब ये हीलियम ज़्यादा उससे मूव कर रहा है जी, ठीक है, उससे 3 टाइम्स है, तो आर गैस से इसका 3 टाइम्स हो गया और ये हो गया आर गैस, ठीक है। अब यहाँ पे आप वैल्यू पुट करिए, ये हो गया molecular mass of gas divided by ये हो गया 4, ठीक है। तो अब हम इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो देखिए मैं क्या करता हूँ कि दोनों तरफ पहले तो ये और ये कट गया, अब मैं <clears throat> क्या करता हूँ कि यहाँ पे दोनों तरफ अगर मुझे चाहिए कि भाई मुझे इसका मॉलिकुलर मास कैलकुलेट करना है, तो मैं क्या करता हूँ कि दोनों साइड में मैं स्क्वायर कर देता हूँ, इधर भी स्क्वायर कर देता हूँ और इसके इधर भी क्या करता है स्क्वायर कर देता हूँ। तो हमारे पास ये हो गया 9 इक्वल्स टू एम जी, मतलब molar mass of gas divided by 4। तो मैं अगर एम जी निकालूँ तो ये हो जाएगा 9 इंटू फोर इक्वल्स टू आपका हो जाएगा 36, और यू में दिया है तो आप यू कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन करने जा रहे हैं और इसमें आपसे बोला गया कि an excess of A G N O three added to 100 milliliter of 0.01 M solution of dichlorotetraaqua chromium third chloride, the number of moles of AgCl precipitated would be. तो यहाँ पे अब देखिए आपके पास तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, आपके पास ये कंपाउंड है, मान लीजिए मैं इस कंपाउंड को एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, ये आपके पास एक कंपाउंड है और इस कंपाउंड का नाम आपको दिया गया है। अगर मैं लिखूँ तो इस कंपाउंड को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, C R H two O whole four C L two और ये हो गया सी एल। और यहाँ पे एक्सेस में आपके पास क्या दिया गया है, ए जी एन ओ थ्री दिया गया। अब जब ये रिएक्ट करेगा तो ये बना रहा है ए जी सी एल और ये ए जी सी एल प्रिसिपिटेट हो रहा है। तो अब एक चीज़ बताइए मुझे कि यहाँ पे ये क्या है, ये तो एक्सेस में है, एक्सेस में है, और यहाँ पे जो क्लोरीन का सोर्स है वो कौन है, ये कंपाउंड है। तो अगर मैं इसके मोल को इसके मोल के इक्वल कर दूं, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि मोल ऑफ ए जी सी एल जो बनेगा वो किसके इक्वल होगा, वो होगा mole of C R H two O whole four C L two and C L. इसको आप बोलते हो sodium solution of dichromo di chloro tetra aqua chromium chloride, ऐसे इसको बोलते हो। तो अगर मैं यहाँ पे आपको दिया गया, देखिए यहाँ पे आपको दिया गया, तो इसका मोल निकाल लो। तो मोल कैसे निकालोगे, तो देखो मोल निकालने के लिए आप क्या करिएगा कि फॉर्मूला लगा दीजिए, मोलारिटी वाला फॉर्मूला अगर आपको आता है, मोलारिटी इक्वल्स टू क्या होता है, आपको होता है mole by volume of solution in millilitre और इन टू ये क्या हो गया जी आपका थाउजेंड। तो अगर मुझे यहाँ से मोल निकालना है तो मैं क्या लिखूंगा, M into volume in millilitre, तो डिवाइडेड बाई थाउजेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम दिया है वो थाउजेंड दिया गया, हंड्रेड दिया गया, डिवाइडेड करिए उसे किससे, थाउजेंड से, इंटू मल्टीप्लाई कर दीजिए जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है। अब देखिए ये से ये कट गया, दो वैल्यू कट गया। अब यहाँ को अगर लिखेंगे ये हो गया वन अपॉन टेन और ये वैल्यू हो गया वन अपॉन हंड्रेड। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा वन अपॉन थाउजेंड। अब वन अपॉन थाउजेंड लिखोगे तो जीरो पॉइंट, तो एक जीरो आ जाएगा जी, फिर एक जीरो लो तो फिर एक जीरो आ जाएगा, फिर एक जीरो लो तो फिर एक जीरो आ गया, तो वन टाइम आपका ये आएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, यही आपका क्या हो जाएगा जी, आंसर हो जाएगा। तो आंसर आपका सेकंड वाला हो जाएगा। तो ये इस तरीके से कट कटा के आप कर सकते हो। तो ये मैं करेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप इसको लिख सकते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Equal masses of hydrogen, oxygen and methane have taken in container of volume V at temperature 27 degree Celsius in identical conditions, ठीक है जी। The ratio of the volume of the gas H two O two and methane, ठीक है जी। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिया गया, आपको यहाँ पे लिया गया है एच टू, यहाँ पे लिया गया है ओ टू और यहाँ पे लिया गया है मीथेन सी एच फोर, ठीक है जी। ये पॉइंट अपने को आगे समझ में। अब देखिए <clears throat> अगर इक्वल मास की बात करें तो इक्वल मास में मैं यहाँ पे ऐसा ले लेता हूँ, सबका वन वन ग्राम ले लेता हूँ, सबका क्या ले लेता हूँ, वन वन ग्राम, तो इक्वल मास हो गया। अब मैं सब में डिवाइड कर देता हूँ इसके मॉलिकुलर मास से, यानी इसको मोल बनाता हूँ। तो इसको मैंने मोल बना दिया, ये आपका हो गया सिक्सटीन, थर्टी टू हो गया ना, ये आपका हो गया थर्टी टू और ये आपका क्या हो गया सिक्सटीन। अब इसको सिंपलेस्ट बनाने के लिए मैं सब में थर्टी टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ ताकि हमारा ये वैल्यू सिंपलेस्ट में आ जाए। तो ये देखो ये वैल्यू हो गया सिक्सटीन, ये वैल्यू हो गया वन और ये वैल्यू हो गया टू। तो ये वाला आंसर आप करेक्ट करेंगे।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, when 22.4 liter of H2 is mixed with 11.2 liter of Cl2 each at STP, the mole of HCl gas formed is equal to। तो देखिए यहाँ पे करना क्या है, आपको सबसे पहले इक्वेशन लिख देना। क्या लिख देना है आपको, लिखना है H2 प्लस आपको क्या लिखना है Cl2, और ये दोनों मिलकर क्या दे रहे हैं जी, टू एच सी एल दे रहे हैं। तो सबसे पहले इक्वेशन को बैलेंस कर लीजिए। अब देखिए दोनों रिएजेंट का वैल्यू दिया है, तो यहाँ पे अगर आप लिखते हैं 22.4 लीटर, यहाँ दिया है 11.2 लीटर, तो सबसे पहले आप इनका मोल बना लीजिए। तो मोल बनाने के लिए आप मोलार वॉल्यूम से डिवाइड कर दीजिए, और यहाँ पे 11.2 डिवाइडेड बाई 22.4, तो ये वैल्यू हो जाएगा 0.5, ठीक है जी। अब दोनों के कोफिशिएंट से डिवाइड करिए, तो यहाँ भी कोफिशिएंट 1 है, यहाँ भी कोफिशिएंट 1 है, तो ये हो गया 1 और ये हो गया 0.5, यानी यहाँ पे जो सी एल टू है वो लिमिटिंग रिएजेंट का काम कर रहा है। क्या कर रहा है, लिमिटिंग रिएजेंट का काम कर रहा है। तो यहाँ से फॉर्मूला देख लीजिए, ये वाला जो वैल्यू है वही ये बनेगा, या आप मोल मोल रिलेशन लगा लो। एक मोल सी एल टू जो दे रहा है वो कितना दे रहा है, टू मोल एच सी एल दे रहा है, तो 0.5 मोल कितना देगा, तो टू इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव, यानी ये कितना देगा जी, 1 मोल आपको क्या देगा, एच सी एल। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। इसमें देखिए क्या दिया गया है, इसमें आपको दिया गया कि 1 gram of magnesium is burnt with 0.56 gram oxygen in close vessels, which reactant is left in excess and how much. अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे रिएक्शंस को लिख लेना। आपके पास क्या है, एम जी है, और आपको इसको रिएक्ट कराना है किसके साथ, ओ टू के साथ। तो क्या बन जाएगा, एम जी ओ बन जाएगा। सबसे पहले आप इस रिएक्शंस को बैलेंस कर लीजिए, तो यहाँ पे बैलेंस हो गया। अब देखिए इसका वैल्यू कितना दिया गया, 1 ग्राम, ठीक है, और इसका वैल्यू कितना गया है, 0.56 ग्राम, ठीक है। अब आप इसका क्या करिए, आप इसका मोल बनाइए, ठीक है। तो मोल बनाने के लिए मैं इसमें डिवाइड करूंगा 24 से, इसके एटॉमिक मास से, और इसमें मैं मोल बनाने के लिए डिवाइड करूंगा 32 से। जब इसका सिंप्लीफाई करिएगा आप तो ये वैल्यू आएगा 0.04 और इसका वैल्यू आएगा 0.016। अब इसमें इसके स्टोइकोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड कर दीजिए, तो ये वैल्यू आएगा 0.02 और ये वैल्यू आएगा 0.016। अब ये लिस्ट वैल्यू है, ये क्या है जी, ये लिस्ट वैल्यू है। जो लिस्ट वैल्यू होता है वही एल आर होता है, यानी लिमिटिंग रिएजेंट होता है। तो यहाँ पे जो एल आर है, लिमिटिंग रिएजेंट है, वो क्या हो गया, ओ टू हो गया। तो आप इसके हेल्प से क्या करिएगा, कंज्यूम अमाउंट निकालिएगा, किसका, एम जी का। कैसे देखिए, अगर आप देख रहे हैं कि ओ टू है तो इसके लिए आपका कितना एम जी लग रहा है, 2 मोल आपको एम जी लग रहा है, यानी एक मोल अगर आपके पास ऑक्सीजन है तो उसके लिए 2 मोल एम जी लग रहा है। यानी आप क्या बोल सकते हो कि 32 ग्राम अगर आपके पास क्या है, ऑक्सीजन है, तो 2 इंटू ट्वेंटी फोर ग्राम आपको क्या लग रहा है, एम जी लग रहा है, ठीक है। <clears throat> तो अगर आपके ऑप्शन में दिया गया है कि 3.56 ग्राम अगर हो तो कितना लगेगा, तो 2 इंटू ट्वेंटी फोर इंटू कितना लिखोगे, जीरो पॉइंट फाइव सिक्स और डिवाइडेड बाई थर्टी टू, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगा जीरो पॉइंट एट फोर ग्राम। ये कंज्यूम्ड हुआ तो लेफ्ट अमाउंट निकाल लीजिए, left amount of M G equals to क्या लिखिएगा, left amount of M G equals to क्या लिखिएगा, कितना दिया है, वन दिया है, तो one minus zero point eight four. तो ये वैल्यू जब सॉल्व करोगे आप तो ये वैल्यू <coughs> आएगा जीरो पॉइंट वन सिक्स ग्राम, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ये वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है कि आपके पास twenty gram of magnesium carbonate sample decomposes on heating to give carbon dioxide and eight gram magnesium oxide. What will be the percentage purity of magnesium carbonate in sample. तो देखिए परसेंटेज प्योरिटी वाले क्वेश्चंस को क्या करना है, सबसे पहले तो ये हमारे पास M G C O three है, मैग्नीशियम कार्बोनेट। अब, अब इसको अगर आप हीट करते हो तो यहाँ से क्या देगा, ये देगा एम जी ओ और प्लस क्या देगा, सी ओ टू। अब देखिए इसमें क्या है कि जब आप ये सैंपल लिए हो तो ये सैंपल कहीं ना कहीं कैसा है, इम्प्योर सैंपल है। तो जब इस इम्प्योर सैंपल को आपने हीट किया है तो यहाँ से कुछ वैल्यू निकला है और ये दे रहा है कि एट ग्राम आपका एम जी ओ बना है। तो पहले तो मैं इसका जितना बनना चाहिए वो मैं निकाल लेता हूँ। तो अगर देखिए, अगर मैं एम जी की बात करूँ तो सबसे पहले आप देखिए कि जो M G C O three है, अगर आप 84 ग्राम इसका लेते हैं, एक मोल का मास 84 ग्राम है, तो ये आपको 40 ग्राम बन रहा है। 40 ग्राम कैसे बन रहा है, 24 प्लस 16 कर दीजिए। तो अगर आप इसका एक मो एक ग्राम लीजिएगा तो ये कितना होगा, 40 डिवाइडेड बाई 84, और इसका अगर 20 ग्राम लीजिएगा तो कितना बनेगा, तो ये बनेगा आपको <clears throat> 40 by 84 और ऊपर चला गया 20, यानी ये वैल्यू आएगा 9.5। यानी अगर आप ध्यान से समझिएगा, अगर ये प्योर होता तो हमारा जो वैल्यू आता एम जी ओ बनता वो कितना बना है, 9.5 बनता, लेकिन बना कितना है एक्चुअल में, एक्चुअल में बना कितना है, 8 में, 8 ग्राम बना है। तो इसलिए अब हम जब परसेंटेज प्योरिटी निकालेंगे, क्या निकालेंगे, परसेंटेज प्योरिटी निकालेंगे, तो जो इस रिएक्शंस में दिया गया है वो वैल्यू रखिए और जो एक्सपेक्टेड था वो वैल्यू यहाँ पे रखिए और इनटू क्या कर दीजिए, 100 कर दीजिए। तो <clears throat> इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो ये वैल्यू आएगा कितना जी, 84% के करीब में। तो ये 84% प्योर है आपका। नेक्स्ट है क्वेश्चन देखते हैं कि what is the mass of precipitate formed when 5 millilitre of 16.9। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे डब्ल्यू बाई वॉल्यूम में दिया गया है। Solution of AgNO3 is mix with 50 millilitre of 5.8%, ये भी डब्ल्यू बाई वॉल्यूम में आपको दिया गया एन ए सी एल, ठीक है। <clears throat> तो आपको यहाँ पे बताना है कि कितना मास प्रेसिपिटेट होगा, यानी आप समझ लीजिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। आपके पास क्या है, आपके पास है ए जी एन ओ थ्री और ये A G N O three react कर रहा है किसके साथ, एन ए सी एल के साथ। तो हमारे पास क्या बन रहा है, प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन मान लीजिए एच सी एल, और यही प्रेसिपिटेट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो अब हमें इसका अमाउंट निकालना है जी, तो कैसे निकालेंगे? तो देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए कि इसका वॉल्यूम कितना दिया, इसका वॉल्यूम दिया 50 मिलीलीटर, इसका भी वॉल्यूम कितना दिया गया 50 मिलीलीटर, इसका वेट बाई वॉल्यूम का जो परसेंटेज दिया गया वो कितना दिया गया 16.9, और इसका वेट बाई वॉल्यूम का जो परसेंटेज दिया गया है वो 5.8 दिया गया। <clears throat> ये डिवाइडेड बाई 100 कर देते हैं, परसेंटेज है तो ये डिवाइडेड बाई 100। तो अगर मैं यहाँ से वेट निकालूं तो मैं क्या निकालूंगा, 16.9 डिवाइडेड बाई 100 इंटू यहाँ पे मैं 50 लिखूंगा, यहाँ पे भी वेट निकालूंगा तो 5.8 डिवाइडेड बाई 100 और इंटू यहाँ पे क्या लिखूंगा 50 लिखूंगा, और जब इसको आप सॉल्व करोगे तो आएगा 8.45, इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आएगा 2.9। अब आप मोल निकाल लो, mole of A G N O three अगर मैं निकालूँ तो हमारे पास क्या आ गया 8.45 डिवाइडेड बाई मोलार मास अगर निकालोगे तो 169.8, इसको सॉल्व करो ये वैल्यू आएगा 0.65। अब मैं इसका मोल निकालने जा रहा हूँ, mole of N A C L अगर मैं निकालूँ तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 2.9 डिवाइडेड बाई ये आपका आएगा 58.5, इसको सॉल्व करिए वैल्यू आएगा 0.05। तो <clears throat> आप क्या देखोगे यहाँ पे, अब आप क्या देखोगे यहाँ पे, ये आपका क्या हो जाएगा, ये लिस्ट वैल्यू है और ये आपका ज़्यादा है तो ये लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा, ये एल आर हो जाएगा। तो मैं अब इससे कैलकुलेशन करता हूँ कि अगर एक मोल मेरे पास है, यानी मैं बोल रहा हूँ कि 58.5 ग्राम आपके पास एन ए सी एल है, तो उससे आपको कितना मिलेगा वो निकाल लीजिए, या यहाँ पे आप देख लीजिए, उम, ऐसे निकाल सकते हैं, तो आपको डायरेक्ट आप यहाँ से लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। जो यहाँ पे आपका वैल्यू आया वही इसका वैल्यू हो गया, ये हो जाएगा 0.05, और मास बदलने के लिए इसके मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर दीजिए, ऐसा लिख दीजिए, तो ये वैल्यू आ जाएगा 7.1 ग्राम, ठीक है। तो ये वाला वैल्यू अगर आप देखें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए 58.5 ग्राम एन ए सी एल जो है वो कितना दे रहा है, 143.3 ग्राम आपको ए जी सी एल दे रहा है, दे रहा है। तो आपके इक्वेशंस में अगर मैं एक पे निकालूँ तो ये आएगा four, one four three point three divided by fifty eight point five, और यही वैल्यू मैं कितना पे निकालूँ, 2.9 पे निकालूँ, तो ये वैल्यू होगा 143.3 divided by fifty eight point five into two point nine. Solve कर लीजिए, वैल्यू आएगा 7.1 ग्राम। तो आपका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं आपके पास क्या दिया है question, equal mole of hydrogen and oxygen gas are placed in container with a pin hole through which both can escape. What fraction of oxygen gas escape in the time required for one half of the hydrogen gas escape. तो देखिए <laughs> ये जो क्वेश्चन है ये स्टेट ऑफ मैटर का है और रेट ऑफ इफ्यूजन पे है ये। तो देखिए इसको हम लोग कैसे अप्रोच करेंगे, इसमें आपको क्या करना है कि आपको मानना पड़ेगा, ठीक है, क्या मानना पड़ेगा, मान लीजिए कि जो मोल ऑफ गैस है, ठीक है, मोल ऑफ ईच गैस मान लेते हैं, ठीक है, मोल ऑफ गैस जो है वो एक्स है और ये ईच गैस का बोल, मोल ऑफ ईच गैस ऐसे लिखते हैं। <clears throat> मान लीजिए कि मोल ऑफ ईच गैस अगर बोले तो ये कितना है जी, ये एक्स है। <clears throat> अब देखिए यहाँ पे आपको दिया है कि फ्रैक्शन, ठीक है, फ्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन एस्केप बोल रहा है, फ्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन एस्केप। <clears throat> तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे कि यहाँ पे देखिए one half of the hydrogen of escape बोल रहा है, तो अगर एक्स का वन हाफ अगर हाइड्रोजन निकल गया है तो, तो अब आपको रेट ऑफ ऑक्सीजन और रेट ऑफ हाइड्रोजन का क्या करना है, रेशियो निकालना है। तो यहाँ पे हो जाएगा molecular mass of hydrogen divided by molecular mass of oxygen. <clears throat> तो अब हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे नंबर ऑफ रेट, देखिए number of mole upon time होता है, यहाँ भी नंबर ऑफ <clears throat> मोल है और ये नंबर ऑफ मोल हमको यहाँ पे निकला है कितना है, तो ये है वन अपॉन टू यानी एक्स अपॉन टी टू और टी, टी, टी इसलिए ले रहे हैं कि दोनों का टाइम हम सेम ले रहे हैं, ठीक है। तो ये वैल्यू जो आपको हो जाएगा ये टू अपॉन थर्टी टू हो जाएगा। इसको सॉल्व करिए, number of mole of O two की अगर बात करोगे तो ये वैल्यू हो जाएगा कितना जी, ये वैल्यू हो जाएगा आपका, ये कट कटा के कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स अपॉन टू और ये वैल्यू हो जाएगा वन अपॉन फोर, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से क्या निकालोगे, एन ओ टू निकालोगे, ठीक है, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा वन अपॉन एट एक्स, ठीक है। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला। <clears throat> चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या है, suppose the element X and Y combine to form two compound X Y two and X three Y two, when zero point one mole of X Y two weight ten gram and zero point zero five mole of X three Y two weight nine gram, the atomic weight of X and Y are. तो देखिए <clears throat> इस क्वेश्चन को कैसे करना है, सबसे पहले तो आप यहाँ पे लिखिए कि आपके पास एक्स है और आपके पास वाई है और ये दोनों रिएक्ट करके दो तरीके के कंपाउंड आपको दे रहे हैं, ठीक है जी। <clears throat> एक जगह क्या मिल रहा है आपको, मिल रहा है एक्स वाई टू मिल रहा है, और एक जगह क्या मिल रहा है आपको, एक्स थ्री वाई टू मिल रहा है। यहाँ तक अपने को समझ में आ गया। अब देखिए इसका मोल दिया गया है, इसका मोल दिया गया है, ठीक है, इसका मोल कितना दिया गया जी, तो इसका मोल जो दिया गया है वो दिया गया जीरो पॉइंट वन, और इसका मास दिया गया, इसका मास कितना दिया गया और इसका मास दिया गया दस ग्राम, ठीक है जी। उसी तरीके के इसका भी मोल दिया गया, इसका मोल कितना दिया गया है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, और इसका जो मास दिया गया है वो मास कितना दिया गया है, इसका मास कितना दिया गया है, तो इसका मास दिया गया नाइन ग्राम। <clears throat> अब आइए समझते हैं। अब आप यहाँ से एक इक्वेशन बनाना पड़ेगा, दो इक्वेशन यहाँ से बनेंगे। <clears throat> एक चीज़ देखिए, मैं अगर मोल को लिखूं, ठीक है, अगर मैं क्या लिखूं, मोल को लिखूं, तो मोल को क्या लिखते हैं, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ इधर, अगर मैं मोल को लिखूं तो मोल को हम क्या लिखते हैं, <clears throat> मोल को हम लिखते हैं मास by molar mass, ये लिखते हैं, हाँ या ना, मास बाई मोलार मास। <clears throat> अब देखिए, अब मुझे अगर यहाँ से क्या निकालना है, अगर मुझे यहाँ से, यहाँ पे देखिए क्या क्या है, आपके पास मोल भी है और आपके पास क्या है, मास भी है, तो क्या आप यहाँ से मोलार मास निकाल सकते हो? तो मोलार मास निकालने के लिए मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, यहाँ लिख सकता हूँ मास और यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, मोल, ठीक है। <clears throat> अभी इसको देखिए, अगर मैं लिखूँ molar mass of X Y two, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूँ zero point one into ten, हाँ या ना? नहीं, ऐसे लिखना पड़ेगा, <clears throat> ये लिखना पड़ेगा आपको कितना, ये मास कितना है हंड्रेड टेन और डिवाइडेड बाई मोल कितना है जीरो पॉइंट वन। अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, मोलार मास को क्या लिख सकता हूँ, atomic mass of X plus atomic mass of Y, देखिए, और ये वैल्यू को मैं क्या लिख सकता हूँ, ये जीरो को डेसिमल को ब्रेक करोगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड, तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा वन। यहाँ से भी आप निकालिए, <clears throat> यहाँ से भी आप निकालिए मोलार मास किसका, एक्स वाई टू नहीं एक्स थ्री वाई टू से, तो <clears throat> ये वैल्यू है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, नहीं यहाँ पे आपको मास लेना है और ये मास कितना है जी नाइन, नाइन ग्राम और divided by zero point zero five, तो ये वैल्यू कितना हो गया nine hundred divided by five, ये हो गया वन एटी। यानी अब यहाँ पे देखिए three A X plus two A Y equals to one eighty, ये आपका दूसरा इक्वेशन हो गया। अब यहाँ पे टू माइनस वन करें, ठीक है, तो आपके पास हो गया three A X plus two A Y equals to one eighty और यहाँ पे हो गया A X plus two A Y equals to hundred. अब इसको माइनस कर दीजिए, आप इसको माइनस कर दीजिए तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एटी और ये कितना हो जाएगा जी, <clears throat> ये हो जाएगा टू ए एक्स। तो ए एक्स की वैल्यू एटॉमिक मास एक्स की कितनी होगी एट्टी अपॉन टू, ये हो गया आपका फोर्टी। अब देखो फोर्टी आंसर कहाँ है, तो यहाँ पे आपका फोर्टी आंसर है, तो वाई का निकाल लो आप कहीं भी, वाई का निकाल लो, तो सेकेंड इसमें अगर वाई का वैल्यू रख देते हो, अगर मैं यहाँ से वाई निकालूँ two A Y equals to क्या लिखोगे हंड्रेड माइनस ए एक्स, और ये वैल्यू हो जाएगा हंड्रेड माइनस फोर्टी, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, तो A Y equals to sixty by two equals to thirty. तो <clears throat> आपको ए एक्स का जो एटॉमिक मास आया फोर्टी और ए वाई का जो एटॉमिक मास आया आपको थर्टी, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा ये वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, an organic compound on analysis was found to contain 71.7% of chlorine, 4.04% of hydrogen and rest carbon. If the molecular weight is 99, calculate molecular formula. देखो यहाँ से आप चाहो तो आप इसको परसेंटेज में निकाल सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे परसेंटेज ऑफ कार्बन लिखूँ, परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन लिखूँ और परसेंटेज ऑफ क्या लिखूँ, क्लोरीन लिखूँ। एक तो आप ये मेथड है। दूसरा है कि देखो यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट दे दिया गया <clears throat> तो आप सबका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लीजिए यहाँ से, अगर जिसका 99 आता है वो सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए अगर मैं यहाँ से लिखूंगा 12, ये आपको लिखूंगा <clears throat> 1 और ये लिखूंगा thirty five point फाइव इंटू थ्री, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर लो, ये हो गया थर्टीन और ये हो गया कितना, ये हो गया पंद्रह और <clears throat> पंद्रह एक सोलह हो गया और नौ एक दस हो गया। इसको निकाल लो तो ये कितना हो जाएगा, ये देखो ये ज़्यादा हो गया तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, दूसरे का निकालते हैं, ये हो गया ट्वेंटी फोर, ये हो गया टू और ये हो गया सेवेंटी वन। तो देखो <clears throat> कितना हो गया, वन थ्री, थ्री और फोर सेवन हो गया और ये हो गया नाइन, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पे देखो ये हो गया ट्वेंटी फोर, ये हो गया फोर और ये हो गया सेवेंटी वन, यहाँ पे आपका बन रहा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट है a mixture of 2.3 gram formic acid and 4.5 gram oxalic acid is treated with concentrated H2SO4. The evolved gases mixture is passed through KOH pellets. Weight in gram of the remaining product at STP will be. <clears throat> अब देखिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, क्या कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा समझते हैं। देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है कि ये रिएक्शंस आना चाहिए, जैसे ये होता है formic acid H C O O H. तो देखिए जब आप इसमें कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं, ध्यान से समझेंगे, तो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ से पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। तो पानी को यहाँ से बाहर निकाल दिया तो बचा क्या यहाँ पे सी ओ, ठीक है जी, ये पॉइंट अपने को आना चाहिए। <clears throat> दूसरा देखिए ऑक्जेलिक एसिड है, दूसरा क्या है जी आपके पास है ऑक्जेलिक एसिड। अब देखिए ऑक्जेलिक एसिड से भी अगर आप H two S O four डालते हैं तो ये क्या करता है, ये भी पानी को यहाँ से एब्जॉर्ब कर लेता है, तो यहाँ से आपको मिलता है सी ओ और आपको बनता है सी ओ टू। चलिए अब यहाँ पे आपको क्या करना है वो थोड़ा देखिए, आपको यहाँ पे मास दिया गया, ये देखिए फॉर्मिक एसिड 2.3 दिया है, इसका मैं मोल बना लेता हूँ तो 46 से डिवाइड कर देता हूँ, तो ये वैल्यू हो गया 0.05, ठीक है जी। तो देखिए ये कितना बना होगा, ये भी 0.05 बना होगा। अब देखिए इसका वैल्यू दिया है 4.5 और इसका मॉलिक्यूलर मास होता है 90, ये भी वैल्यू हो गया 0.05, तो ये कितना बना होगा 0.05 और ये भी कितना बना होगा 0.05। अब क्या बोल रहा है कि इन मिक्सचर्स को, इन मिक्सचर्स को आपको पास कराना है किससे, KOH से। अब देखिए KOH से जब आप इसको पास कराओगे तो यहाँ से CO2 absorb हो जाएगा, याद रखिए। तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा टू मोल ऑफ CO। और देखो two mole of CO, CO का वैल्यू कितना है इतना, तो two into zero point zero five. अब इसको सॉल्व करोगे और सॉल्व कर लो आप, कितना आ जाएगा, <clears throat> आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो वैल्यू आ जाएगा, ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन मोल और मास से इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये वैल्यू हो गया टू पॉइंट एट। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा टू पॉइंट एट। चलिए नेक्स्ट हम बात करने जा रहे हैं और नेक्स्ट में क्या है अपने पास कि in which case number of molecules of water is maximum. तो देखिए ये क्वेश्चंस में आपको कहीं भी अगर मॉलिक्यूल्स की बात करें, ठीक है, तो number of molecules directly proportional होता है मोल के, ठीक है। तो आप मोल निकाल लीजिए, जिसका मोल ज़्यादा होगा उसी में आपका होगा। तो ये 18 मिलीलीटर पानी जो है इसको अगर आप बदलोगे तो ये 18 ग्राम होता है और 18 ग्राम को अगर मोल में बदलोगे तो 18 बाई 18 तो ये हो जाएगा 1 मोल। और एक मोल में कितना होता है six point zero two into ten to the power twenty three, तो ये आपका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है the number of moles of hydrogen molecules required to produce twenty mole of ammonia through Haber process. तो ये पॉइंट कैसे करना है, <clears throat> आपको करना है एच टू प्लस आपको लेना है एन टू और ये देगा आपको एन एच थ्री। बैलेंस कर लीजिए। <clears throat> तो यहाँ पे आपको थ्री लगाना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि number of moles of hydrogen molecules required पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको ये कितना मिल रहा है, टू मोल मिल रहा है, तो उसके लिए रिक्वायर्ड कितना है, थ्री मोल हाइड्रोजन है। तो अगर मैं एक मोल इसका लूँगा तो ये कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू। अगर मैं इसका ट्वेंटी लूँगा तो इसका कितना हो जाएगा, three by two into twenty, ये कट गया, आपका वैल्यू आ जाएगा तीस मोल। तो आंसर कितना हो जाएगा ये। <clears throat> ठीक है, तो आज के क्लास में हमने पूरे MOLE CONCEPT को हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट वीडियो को डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.